हेलो गैस विलकाम बैक टू टेलेवूड अपडेट्स जैसा कि हम सब जानते हैं बस अब नई जनरेशन लीप की जो कहानी है वो स्टार्ट होने ही वाली है अब वाली जो कहानी थी वो फिनिश हो गई अल्मोस्ट और जो निव कहानी है निव चेहरों के साथ रफसे दुआ सीरिल में वो बस अब सेंटर स्टेज लेने वाली है और कहानी उसी के साथ आगे बढ़ने वाली है इसी के चलते हुए सीरिल के पुराने लीड यानि कि सीजन लेते हैं उन्होंने क्या कहा है तो वैस उन्होंने यही कहा है कि सबको पहले तो अन्वेवरिंग सपोर्ट के लिए सबका इतना दाधा सपोर्ट रहा हैदर के करेक्टर के लिए जो उन्होंने प्ले किया बले वो मेकर्ज हो टीम हो सेल की या फिर फैन्स हो हर किसी ने उनको रोज सुबा उठाके ये encouragement दी कि वो अपने limits पुश्क करें और उनका ये कहना है कि वो यह होप करते हैं कि आने वाले और भी time में वो different और अलग-अलग challenging acts के साथ और ऐसे किरदारों के साथ आपको entertain करते रहेंगे और फिर उन्होंने अपनी कुछ फोटो शेयर करी रफसे दुआ के सेट से जो की हैदर के character में उन्होंने खिचवाई थी और उन्होंने यही कहा है कि इस role के लिए उन्होंने अपना सब कुछ दे दिया था और काफ़ अधा मैनत करी है इस role के लिए जैसे कि वो हर role के लिए देते हैं और फिर उनका यह कहना है कि हैदर का जो character था यह जो करदार था वो एक positive गरदार था अफ़कोर तो उसे काफी चीज़ें सीखी भी है उनने जो main चीज़ें सीखी हैं वो यही है कि एक कैसे एक अच्छा बेटा अच्छा भाई और अच्छा husband बन सकते हैं और कुछ और values भी उनने इस character से काफी ली है जैसे की कौन सी चीज़ सही है उसके लिए हमेशा लड़ना चाहिए वहले जो भी मुश्किलें आए हमारे सामने तो कैसे रफसे दुआ का एक एरा खतम हो रहा है और नया एरा स्टार्ट हो रहा है डिस्क्रिप्शन में लिंक है जाकर उस वीडियो को जरूर देखाईए फिलाल के वडियो उमीत नहीं मिलते हैं अगले वीडियो में अभी लिए चलता हूँ गुडबाई